Hello everyone, welcome to Indian judicial service. Indian judicial service में आप सभी का स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन की सीरीज को शुरू कर रहे हैं, जिसमें कि ये पहला वीडियो है जिसमें हम लोग 50 क्वेश्चनों को कवर करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 1, भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? तो भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो हैं वो भारत संघ इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक थे। प्रश्न नंबर 2 आते हैं, सुरेंद्र सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा स्थापित उस संगठन का नाम बताइए जिसका 1886 में इंडियन नेशनल कांग्रेस में विलय हो गया। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस की जो स्थापना हुई थी वो 1885 में हुई थी और उसके एक वर्ष बाद जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी का जो संस्थान था उसको भी इसमें विलय कर दिया गया था, हो गया। तो ये कौन था? Indian National Conference, option D यहाँ पर सही। इंडियन नेशनल कॉन्फ्रेंस का जो है विलय इंडियन नेशनल कांग्रेस में 1886 में कर दिया गया। तो इसका उत्तर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्नलिखित भारतीय नेताओं में से कौन एक ब्रिटिश सरकार द्वारा Indian serve civil service Indian civil service से बर्खास्त किया गया था? तो इंडियन सिविल सर्विस से बर्खास्त जो है यहाँ पर सुरेंद्र नाथ बनर्जी को किया गया था। तो ऑप्शन यहाँ पर जो हो जाएगा ऑप्शन बी। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, अधोलिखित में से भारत में जिस राजनीतिक संगठन की स्थापना 1838 में हुई उसका नाम क्या है? तो 1838 में जमींदारी एसोसिएशन की स्थापना हुई है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 5, राजनीतिक सुधार को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो राजनीतिक सुधारों को लेकर विरोध करने वाले पहले भारतीय जो है वो सुरेंद्र नाथ थे। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, प्यारी चंद्र मित्र निम्नलिखित में से किस संगठन के सचिव थे? तो प्यारी चंद्र मित्र जो हैं वो बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के सचिव थे। तो प्यारी चंद्र मित्र जो है बंगाल ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी के सचिव थे। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। क्वेश्चन नंबर 7, मद्रास महाजन सभा की स्थापना कब की गई? तो मद्रास महाजन सभा की जो स्थापना है वो अठारह सौ चौरासी में की गई है। तो ऑप्शन यहाँ पर फर्स्ट सही हो जाएगा, option A. Question number 8, निम्नलिखित में से किस एक ने सन 1875 में हाउस ऑफ कॉमन्स में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग की थी? तो यहाँ पर जो है हाउस ऑफ कॉमन में एक याचिका प्रस्तुत करते हुए ब्रिटिश संसद में भारत के प्रत्यक्ष प्रतिनिधित्व की मांग करने वाले जो हैं यहाँ पर जो है ये किस जो है सम्मेलन में किस प्रतिनिधित्व में किया था? तो ये द दी पूना सार्वजनिक सभा में इस चीज़ की मांग की गई थी।
अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और नीचे दिए गए कूट को सही उत्तर चुनिए। तो पहला देखिए यहाँ पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन में है, पहला ऑप्शन है यहाँ पे ब्रिटिश इंडिया एसोसिएशन। तो ब्रिटिश इंडिया जो एसोसिएशन है ये राधाकांत देव, तो यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो वन का थ्री होगा, राधाकांत देव द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। अगला है बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन। तो बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन जो है के टी तैलंग है, एकदम सही है यहाँ पे, तो बी का दो हो जाएगा। अगला है सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन। तो सेंट्रल मोहम्मडन नेशनल एसोसिएशन जो है वो सैयद अमीर अली द्वारा हुआ था, तो ये सी का चार हो जाएगा। और लास्ट है सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी है, तो यहाँ पर लास्ट बचे हुए गोपाल कृष्ण गोखले। तो जो सर्वेंट सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी जो है वो गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा किया गया था स्थापित, तो यहाँ पर ऑप्शन वन। अब हम लोग मैच कर लेते हैं, यानी ए का तीन और ये इन दोनों में तीन है, बी का जो है दो, तो बी का दो, ए का तीन, बी का दो, ये दोनों मैच कर जाते हैं, तो ऑप्शन हम लोगों का बी हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व सबसे प्रमुख संस्था थी, यानी जो राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई है उससे पूर्व जो है कौन सी संस्था प्रमुख थी? तो सबसे पूर्व जो है यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी है यहाँ पर यंग बंगाल एसोसिएशन, और ऑप्शन डी है यहाँ पर इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता। तो राष्ट्रीय कांग्रेस से पूर्व जो है इंडियन एसोसिएशन ऑफ कलकत्ता एक महत्वपूर्ण संस्थान था, तो ये ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। अब आते हैं हम लोग प्रश्न नंबर ग्यारह, निम्नलिखित को उनके संगठन के आधार पर क्रमबद्ध सजाइए। तो यहाँ पर चलिए हम लोग इसको क्रमबद्ध सजाते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन वन है यहाँ पर बॉम्बे एसोसिएशन। तो बॉम्बे एसोसिएशन की जो स्थापना हुई थी ये अठारह सौ बावन में हुई थी, तो अठारह सौ बावन में जो है बॉम्बे एसोसिएशन की स्थापना होती है। अगला है यहाँ पर ऑप्शन बी मद्रास महाजन सभा। तो जो मद्रास महाजन सभा है ये अठारह सौ चौरासी, अठारह सौ चौरासी में इसकी स्थापना होती है। अगला है यहाँ पर इंडियन एसोसिएशन। तो जो इंडियन एसोसिएशन है इसकी स्थापना जो है अठारह सौ छिहत्तर में होती है, तो एटीन सेवेंटी सिक्स में आते हैं। लास्ट में यहाँ पे इंडियन लीग, तो इंडियन लीग जो है ये अठारह सौ पचहत्तर में इसकी स्थापना होती है, तो एटीन सेवेंटी फाइव, तो इंडियन लीग एटीन सेवेंटी फाइव में आता है। तो हम लोग का सबसे पहला एटीन फिफ्टी टू, फिर उसके बाद सेवेंटी फाइव, फिर सेवेंटी सिक्स और फिर एट्टी फोर। तो हमारा ऑप्शन बन जाएगा one four three two, one four three two, ये यस ऑप्शन डी यहाँ पर हम लोग का सही हो जाता है। तो अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्न युग में से कौन सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर जो सही सुमेलित नहीं है हम लोग को उसको देखना है।
तो पहला है यहाँ पर ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। तो ब्रिटिश इंडिया जो सोसाइटी है ये लंदन में है, यस बिल्कुल सही है। ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी जो है वो लंदन में ही इसका हेडक्वार्टर था। अगला है ईस्ट इंडिया एसोसिएशन। तो ईस्ट इंडिया एसोसिएशन कलकत्ता में नहीं था, ये यहाँ पर लंदन में है ये भी, तो ये भी जो है लंदन में होगा। और इसकी स्थापना जो हुई थी वो अठारह सौ छियासठ में की गई थी, 66 में। और किसके द्वारा की गई? दादा भाई नौरोजी के द्वारा की गई थी। अगला देखते हैं option C, national India association. तो नेशनल इंडिया एसोसिएशन ये भी लंदन में है, ये एकदम सही है। और लास्ट है यहाँ पर Indian association. Yes, Indian association जो है वो बम्बई में नहीं था, ये कलकत्ता में था। तो जो आपका इंडियन एसोसिएशन है ये कलकत्ता में है। और इसकी स्थापना कब की गई थी? इसकी स्थापना अठारह सौ छिहत्तर में की गई थी। तो यहाँ पर हमारे दो ऑप्शन गलत होते हैं, ऑप्शन टू और ऑप्शन फोर। तो यहाँ पर भी हमारा ऑप्शन डी यहाँ पर सही होगा। तो ट्वेल्व का ऑप्शन डी आता है। अगले प्रश्न पे आते हैं थर्टीन, निम्नलिखित सूची में सुमेलित कीजिए और तथा नीचे दिए गए कूट से मिलाइए। चलिए देखते हैं, सुमेलित करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पर है पहला लैंड होल्डर्स सोसाइटी। तो लैंड होल्डर्स सोसाइटी है ये द्वारका, द्वारकानाथ टैगोर के द्वारा किया गया। तो इसका जो ऑप्शन हो गया फोर पहले का। दूसरा है ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी। तो ब्रिटिश इंडिया सोसाइटी जो है ये विलियम एडम्स के द्वारा, तो यहाँ पर हमारा जो है थ्री आ जाएगा। इंडियन सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी जो है वो आनंद मोहन बोस के द्वारा, तो यहाँ पर टू हो जाएगा। और लास्ट है हमारा इंडियन एसोसिएशन, तो लास्ट में हमारे बचते हैं एस एन बनर्जी, तो यहाँ पर ऑप्शन वन। अब हम लोग मैच कर लेते हैं, four three two one, four three two one. तो इसी के साथ हमारा जो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए। देखते हैं ये प्रश्न यूपी लोअर दो हज़ार अठारह आठ में आया था। तो सूची एक में देखिए इंडियन लीग, तो इंडियन लीग जो है वो शिशिर कुमार घोष एकदम सही है ऑप्शन ए में, तो यहाँ पर वन हो जाएगा। और बी में आते हैं इंडियन सोसाइटी, तो इंडियन सोसाइटी है ये भी सही है, आनंद मोहन बोस इंडियन सोसाइटी की स्थापना करने वाले थे, तो यहाँ पर सेकंड हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय उदार संघ, तो भारतीय राष्ट्रीय उदार संघ जो है वो सुरेंद्र नाथ बनर्जी, तो यहाँ पर सी का फोर हो जाएगा, तो ये यहाँ पर फोर आ जाएगा। और लास्ट है यूनाइटेड इंडिया पैट्री पैट्रियाटिक एसोसिएशन, तो ये यहाँ पर थ्री हो जाएगा, तो लास्ट का हमारा डी का थ्री, तो ये हमारा जो है सैयद अहमद खां हो जाएंगे। अब मैच कर लेते हैं, one two four three, one two four three, तो इसी के साथ इसका भी ऑप्शन हम लोग का जो है ऑप्शन डी यहाँ पर हमारा सही है, ऑप्शन डी हम लोग का सही है। तो अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, अधोलिखित युग्म में से कौन सुमेलित नहीं है? तो यहाँ पर पूछा गया है कि जो भी दिए गए हैं उसमें से कौन सा हमारा सुमेलित नहीं है। चलिए देखते हैं। तो एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, इसकी स्थापना सत्रह सौ चौरासी में सही हुई थी, ये एकदम सही है। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना जो है सत्रह सौ चौरासी में हुई, बहुत ही पुराना संस्थान है। अगला आते हैं Asiatic society of Bombay, yes ये अठारह सौ चार में इसकी स्थापना हुई थी। अगला आते हैं Royal Asiatic Society of Great Britain, yes इसकी स्थापना जो है अठारह सौ तेईस में की गई थी, ये भी सही है, तीनों ही सही है। अगला है हमारा Land Holders Society of Bengal, तो Land Holders Society of Bengal जो है इसकी स्थापना 1844 में ना होकर इसकी स्थापना अठारह सौ अड़तीस में हुई थी। तो यही हमारा ऑप्शन हो जाएगा क्योंकि ये सुमेलित नहीं है, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में हुई थी और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है। अगले प्रश्न पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक थे एक, तो यहाँ पर असैनिक सेवक थे या विज्ञानी थे या जो है सामाजिक कार्यकर्ता थे या मिलिट्री मैन थे, मिलिट्री कमांडर थे। तो यहाँ पर जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के जो संस्थापक थे वे एक असैनिक सेवक थे, वो हैं वो एक सिविल सर्वेंट थे। तो यहाँ पर जो है हमारा ऑप्शन ए सही हो जाएगा, तो ऑप्शन ए पे टिक लगा देते हैं एक बार, ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन में कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया? ये बहुत ही डायरेक्ट सवाल है। तो इसमें जो है 72 प्रतिनिधियों ने पहले सम्मेलन में प्रथम अधिवेशन में भाग लिया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। अगला प्रश्न पे आते हैं, यानी 72 लोगों ने यहाँ पर पार्टिसिपेट किया था प्रतिनिधियों ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो प्रथम अधिवेशन हुआ था वह मुंबई में हुआ था, ऑप्शन सी यहाँ पर सही। अगले प्रश्न पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की थी, तो ए ओ ह्यूम द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही है। और डब्ल्यू सी बनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष थे और स्थापना की थी ए ओ ह्यूम द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो उस समय भारत का वायसराय जो है लॉर्ड डफरिन, यानी ऑप्शन डी यहाँ पर सही है। कांग्रेस की स्थापना होते समय लॉर्ड डफरिन जो है भारत के वायसराय थे। किसने कांग्रेस को सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधि बताते हुए उसका मजाक उड़ाया था? तो ये भी बहुत ही अच्छा सवाल है और इस बात को लॉर्ड डफरिन ने ही कहा था, उन्हीं ने इसका मजाक उड़ाया था कि जो कांग्रेस है वह सूक्ष्मदर्शी अल्पसंख्यक जनता का प्रतिनिधित्व करती है, तो इस ये कहकर उसका मजाक उड़ाया लॉर्ड डफरिन के द्वारा ये हुआ। क्वेश्चन नंबर 23, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो ये बहुत ही अच्छा सवाल है और हम इस पर पहले ही बात कर चुके हैं। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष जो है वो डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी हैं, वही इसके अध्यक्ष थे, पहले अध्यक्ष। अगले प्रश्न पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ पचासी में महासचिव कौन था? ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन, यहाँ पर ऑप्शन ए सही है, ए ओ ह्यूम जो है इसके संस्थापक, वही इसके पहले महासचिव थे। क्वेश्चन नंबर 25, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष, तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे, ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स, कांग्रेस के लिए समर्थन प्राप्त करने के उद्देश्य से 1889 में एक समिति स्थापित की गई, निम्न में से उस समिति का सभापति था। तो यहाँ पर कांग्रेस के लिए जो समर्थन प्राप्त करने के लिए जो 1989 में एक समिति बनाई गई थी, उस समिति का अध्यक्ष के बारे में पूछा जा रहा है। तो वो समिति के जो अध्यक्ष थे वो मी डिग्बी, यानी ऑप्शन बी सही है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? बहुत ही अच्छा सवाल है ये। ऑप्शन यहाँ पर देखिए, दूसरे अधिवेशन की बात की है तो दूसरे अधिवेशन की जो अध्यक्षता की थी हमारे दादा भाई नौरोजी, ग्रैंड ओल्ड मैन, इनके द्वारा ही की गई थी और इन्हीं के द्वारा वेल्थ ऑफ ड्रेन थ्योरी जो है दी गई है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की के स्थापना अधिवेशन में उपस्थित नहीं था? तो जब स्थापना हो रही थी उस अधिवेशन में कौन व्यक्ति उपस्थित नहीं था इनमें? तो देखते हैं यहाँ पे, तो दादा भाई नौरोजी, जस्टिस रानाडे, जी सुब्रमण्यम अय्यर और यहाँ पर जो है सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो ये सभी लोग थे, सिर्फ सुरेंद्र नाथ बनर्जी जो हैं वो उस सम्मेलन में मौजूद नहीं थे। तो दादा भाई नौरोजी, जस्टिस रानाडे और जी सुब्रमण्यम मौजूद थे। अगले प्रश्न पे आते हैं, नाइनटीन ट्वेंटी, ये क्वेश्चन नंबर 29, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का प्रथम निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष। तो ऐसा जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो निर्वाचित यूरोपीय अध्यक्ष की यहाँ पूछा जा रहा है तो वो कौन थे? तो यहाँ पर पहला ऑप्शन ए ओ होम है, ऑप्शन बी है जॉर्ज यूले है, ऑप्शन सी अल्फ्रेड वेब है और ऑप्शन डी एनी बेसेंट है। तो यहाँ पर जो है जॉर्ज यूले जो हैं वो पहले निर्वाचित प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के। क्वेश्चन नंबर थर्टी, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कभी संबंध नहीं रहे हैं? तो किसके जो है इनमें संबंध कभी भी राष्ट्रीय कांग्रेस से नहीं रहा है? तो यहाँ पर जो है सर सैयद अहमद जो है इनका कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से संबंध नहीं रहा है। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए।
तो पहला देखिए यहाँ देखते हैं, भारत भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू थी। तो ये भारतीय राष्ट्रीय प्रथम महिला अध्यक्ष पूछा गया है यहाँ पे, तो यहाँ पर सरोजनी नायडू प्रथम महिला अध्यक्ष नहीं थी, तो ये गलत ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि सरोजनी नायडू जो थी वो भारत की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष थी और प्रथम महिला अध्यक्ष कौन था? एनी बेसेंट। तो ये यहाँ पर गलत हो जाता है। ऑप्शन टू पे आते हैं, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। यस, ये बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, तो ऑप्शन बी यस सही है, केवल टू। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, निम्नलिखित में से कौन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कभी नहीं चुना गया? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर हमारे जो है ऑप्शन डी है, बाल गंगाधर तिलक जी, इनको कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष नहीं चुना गया। अगले ऑप्शन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, बाल लाल बाल पाल त्रिगुट का कौन व्यक्ति भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष हुआ? तो इसमें जो है ऑप्शन ए सही है, लाला लाजपत राय जो हैं भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष हुए हैं। उसके बाद जो बिपिन चंद्र पाल और बाल गंगाधर तिलक कभी अध्यक्ष नहीं हुए। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, किसने कहा कांग्रेस आंदोलन ना तो लोगों द्वारा प्रेरित था ना ही यह उनके द्वारा सोचा या योजनाबद्ध किया गया था? ये किसने कहा? तो ये बात जो है वो सर सर सैयद अहमद द्वारा ये बात कही गई थी, तो ऑप्शन बी यहाँ पर सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, ये देखिए क्वेश्चन हम लोग इस पर बात कर चुके हैं। तो जो है अखिल भारतीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष जो है वो एनी बेसेंट थी, तो ये इसका आंसर हो जाता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला अध्यक्ष को चुना? तो यहाँ पर किस अधिवेशन में चुना गया? तो ये कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ सत्रह में एनी बेसेंट को जो है यहाँ पर चुना गया है। और ये अधिवेशन, अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को अधोलिखित में से किस अधिवेशन में समाजवादी पद्धति का लक्ष्य बनाया गया? यानी समाजवादी पद्धति का जो लक्ष्य बनाया गया भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन अधिवेशन में, तो ये जो है अवाड़ी अधिवेशन उन्नीस सौ पचपन में बनाया गया था। इसी में जो है इसको जो है समाजवादी पद्धति का लक्ष्य बनाया गया। अगले प्रश्न पे आते हैं, निम्नलिखित में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने अभिव्यक्त किया। ये बहुत ही उनका बहुत ही अच्छा नारा था यहाँ पर, स्वराज मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। ये जो है बाल गंगाधर तिलक द्वारा लखनऊ अधिवेशन में बोला गया था और इसकी जो अध्यक्षता की थी एसी मजुमदार द्वारा की गई। और इसी सम्मेलन में 1916 में जो हमारे गरम दल और नरम दल थे दोनों आपस में संयुक्त हो गए थे, दोबारा से रीयूनियन हो गई थी कांग्रेस इसी सम्मेलन में। तो ये 1916 में हुआ लखनऊ अधिवेशन में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 39, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 27वां अधिवेशन किस स्थान पर हुआ? तो जो 27वां अधिवेशन है ये बांकीपुर में हुआ। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 40, अधोलिखित में से किसने 1906 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी की अध्यक्षीय भाषण को उनके बदले में पढ़ा था? तो जो 1906 का जो हमारा अधिवेशन हुआ था उसमें काफ़ी जो है कांग्रेस में विघटन आ गई थी, जिसके कारण दो बटों में कांग्रेस बंटने वाली थी, परंतु दादा भाई नौरोजी का नाम आते ही दोनों गरम नरम दल और गरम दल के जो भी प्रतिनिधि थे वो शांत हो गए। परंतु दादा भाई नौरोजी इतने ज़्यादा सशक्त उस समय नहीं थे शारीरिक रूप से, तो उनके जो भाषण है उसको जो है यहाँ पर गोपाल कृष्ण गोखले जी ने पढ़ा है, जो कि गांधी जी के गुरु माने जाते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 41, 1922 में गया के Indian National कांग्रेस के अधिवेशन का अध्यक्ष कौन था? तो यहाँ पर जो है गया के जो अधिवेशन हुआ था Indian National कांग्रेस का, उसका अध्यक्ष चितरंजन दास जी, चितरंजन दास जो हैं वो गया में जो हुए नेशनल कांग्रेस का जो अधिवेशन है उसकी अध्यक्षता इन्होंने की थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पर सही हो जाता है। अगले प्रश्न पे आते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर 42। 42 कहता है कि अमृतसर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन 1919, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण जो है ईयर रहा है जलियांवाला बाग के लिए। तो 1919 के प्रस्ताव के अनुसार महात्मा गांधी द्वारा कांग्रेस का नया संविधान लिखने हेतु निम्नलिखित में से किन्हें उसके, उनके सहयोग के लिए चुना गया? तो यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जो नया संविधान लिखा जाना था गांधी जी द्वारा, तो उनके सहयोग के लिए किसको चुना गया, किन लोगों को चुना गया, उसके बारे में बात करता है ये। तो यहाँ पर जो है एनसी, पहले तो है यहाँ पर एनसी केलकर, इनको चुना गया था, और यहाँ पर जो है आईबी सेन, तो आईबी सेन, इन दो व्यक्तियों को चुना गया है। तो ऑप्शन 2 और 4, तो 2 और 4 किसमें है, यस ए में है, तो यहाँ पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। एनसी केलकर और जो है आईबी सेन, इन दोनों को गांधी जी की सहायता के लिए संविधान लिखने के लिए चुना गया। किसका संविधान? कांग्रेस का संविधान था, ये भारत का संविधान नहीं है।
चलिए अगले आते हैं क्वेश्चन नंबर 43। 43 में कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था, इसके यानी इस अधिवेशन के बाद बाल गंगाधर तिलक कभी भी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में नहीं आए हैं। तो ये जो है अमृतसर 1919 के जो है अधिवेशन के बाद बाल गंगाधर तिलक कभी नहीं कांग्रेस के अधिवेशनों में आए, तो अमृतसर अधिवेशन में अंतिम उनका अधिवेशन था कांग्रेस का। क्वेश्चन नंबर 44, अध्यक्षीय संबोधन के समय जिस कांग्रेस अध्यक्ष ने हिंदी भाषा, बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है ये, हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि, इंग्लिश भाषा जो है रोमन लिपि में लिखी जाती है, तो उसी रोमन लिपि में लागू करने की वकालत की थी। तो यहाँ पर किसने वकालत की थी? देखिए आज हम लोग मैसेज करते हैं एसएमएस, फेसबुक, ट्विटर सभी पे, तो इंग्लिश में ही जो है बोलते रहते हैं, इंग्लिश में ही हिंदी भाषा को लिखते हैं। तो वही उसी चीज़ की जो है वकालत किसने सबसे पहले जो है कांग्रेस की जो है की थी? तो कांग्रेस अध्यक्ष ने जो है ये हमारे सुभाष चंद्र बोस, तो यहाँ पर हमारे नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा ऐसा कहा गया, तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही हो जाएगा। उन्होंने हिंदी भाषा के लिए रोमन लिपि को लागू करने की वकालत की थी। और हिंदी भाषा की कौन सी लिपि उपयोग होती है? तो हिंदी भाषा को लिखने के लिए हम लोग देवनागरी लिपि का उपयोग करते हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 45, निम्नलिखित किसने कहा था कि कांग्रेस पतन के लिए लड़खड़ा रही है, खड़ा रही है? मेरी सबसे बड़ी अभिलाषा जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। तो यहाँ पर ये बात किसने कही थी कि कांग्रेस जो है वो पतन के लिए लड़खड़ा रही है और मेरी ये अभिलाषा है कि जब तक मैं भारत में हूँ कांग्रेस की शांतिपूर्ण समाप्ति में सहयोग करना है। तो ये बात जो है यहाँ पर लॉर्ड कर्जन के द्वारा कही गई थी। लॉर्ड कर्जन ने ऐसे शब्द कांग्रेस के लिए कहे थे। क्वेश्चन नंबर 46, वर्ष 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के हरिपुर अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो हरिपुर अधिवेशन जो है ये काफ़ी विवादित हुआ था गांधी जी और सुभाष चंद्र बोस के बीच में, और इसकी अध्यक्षता जो है वो ऑप्शन डी सुभाष चंद्र बोस जी ने की थी। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही है, हरिपुर अधिवेशन की अध्यक्षता 1938 में सुभाष चंद्र बोस जी ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं 46, निम्नलिखित में से किस भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू जी ने समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया? तो किस अधिवेशन में जवाहरलाल नेहरू जी ने समाजवाद को भारत की समस्याओं को हल करने की कुंजी बताया? तो ये जो है लखनऊ अधिवेशन में नेहरू जी ने ऐसा कहा। अगले प्रश्न पे आते हैं, भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद निम्नलिखित में से किसने सुझाव दिया कि राष्ट्रीय कांग्रेस, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो ये बहुत ही फेमस और बहुत ही अच्छा वक्तव्य था गांधी जी का। ये जो है उन्होंने कब बोला था? ये ऑप्शन सी है यहाँ पर, महात्मा गांधी जी द्वारा बोला गया था स्वतंत्रता के पश्चात कि कांग्रेस को अब समाप्त कर देना चाहिए।
अगले प्रश्न पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 49, जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे? तो जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय कांग्रेस के अध्यक्ष जो हैं जे बी कृपलानी जी थे। तो जे बी कृपलानी उस समय अध्यक्ष रहे हैं, तो ऑप्शन यहाँ पर सी सही हो जाएगा। अंतिम प्रश्न पे आते हैं इस क्वेश्चन, इस वीडियो के क्वेश्चन नंबर 50, कांग्रेस के अधिवेशन में एक गवर्नर जनरल ने भाग लिया था, उस गवर्नर जनरल तथा अधिवेशन स्थल पर निम्न में से कौन सा था? तो एक गवर्नर जनरल ने भाग लिया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में, अधिवेशन में, तो उसका नाम बताना है और वो गवर्नर जनरल किस स्थल पर और किस समय में हुआ है तो उस पर बताना है। तो ये जो है लॉर्ड विलियम, लॉर्ड जो है विलियम बेंटिक जो है यहाँ पर बिलिंगटन, सॉरी लॉर्ड बिलिंगटन द्वारा जो है किया गया था, मतलब इन्होंने सम्मेलन में भाग लिया था और ये मुंबई में हुआ था और ये 1915 का है। तो इसी के साथ हम लोग इस वीडियो को विराम देते हैं, कंप्लीट करते हैं। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आता है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन जरूर दबा दीजिए, जिससे कि आने वाले वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you for watching.